Hello students, welcome back to my YouTube channel Geography Guru. आज के इस एपिसोड में हम डिस्कस करने वाले हैं class eight English worksheet number 27 को। आज की इस वर्कशीट में हमारा चैप्टर रहेगा दिस इज जॉडीज फोन, जो हम लास्ट 20 डेज से पढ़ते आ रहे हैं, उसको हम कंटिन्यू रखेंगे। आज की इस वर्कशीट में हमें दो टास्क दिए गए। फर्स्ट जो हमारा टास्क है उसमें कुछ पिक्चर्स दी गए जिनको आइडेंटिफाई करना और उनके नेम लिखने हैं। और सेकंड टास्क है जो एक्सट्रैक्ट पर बेस्ड है, हमें एक पैराग्राफ दिया गया है, पैसेज दिया गया है जिसको हमें पढ़ना और समझना है और फिर उस पर बेस्ड कुछ ईजी क्वेश्चन है जिनको सॉल्व करना है। Let's begin. As it is visible on your screen, जैसा कि आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे हैं, this is our worksheet number 27, subject English and date thirtieth of December 2020। हमारा चैप्टर है this is Jodie's fawn. First जो हमारा टास्क है, look at the animals pictures and write their names. ये पिक्चर्स आपको दिख रहे हैं, हमें इनको देखना है, आइडेंटिफाई करना और इनके नेम हमें राइट करने हैं। फर्स्ट पिक्चर है लॉयन की है, लॉयन हमें मेंशन करना है। Second one is of jackal, जिसे हम बोलते हैं भेड़िया, उसकी पिक्चर है। थर्ड वन डॉग की पिक्चर है। फोर्थ वन है कंगारू की है, सभी पहचानते हैं। फिफ्थ वन है चिंपांजी की पिक्चर है। सिक्स्थ वन केमल की पिक्चर है और सेवन्थ है बियर की, भालू की पिक्चर। तो ये हमारा पहला टास्क था। अब जो सेकंड टास्क है, हमें क्या करना है, we need to read the following passage. हमें एक पैसेज दिया गया इसी चैप्टर में से, उसको हमें पढ़ना और समझना है। उसके बाद इजी कुछ टास्क दिए गए जिनको हम कंप्लीट करेंगे। तो पहले हम इसको समझने की कोशिश करते हैं। Movement directly in front of him startled him so that he tumbled backward. कि यहाँ पर जोडी है वो फॉरेस्ट में है and he was searching for fawn, यानी हिरन के बच्चे को सर्च कर रहा है। ओके, तो वहाँ पर डायरेक्टली उसके सामने फ़ोन आता है, तो थोड़ा सा आगे की तरफ बढ़ता है और इससे जो फ़ोन है वो लड़खड़ा कर गिर जाता है। The fawn lifted its face towards him, जो फेन, जो फ़ोन है वो जोडी की तरफ अपना चेहरा घुमाता है। It turn its head with the wide wondering motion, shook him though with the stare of its liquid eyes. कि जो अपना चेहरा, क्योंकि वो काफ़ी वीक होता है तो अपनी गर्दन को टर्न करता है और अपनी जो स्टेयर लिक्विड जो आईज थी उससे वो उसकी तरफ घूरता है। इट वॉज क्वेरिंग, क्वेरिंग मतलब धीरे से कांपना, वो कांप रहा था। Just because of the fear, उसे लग रहा था कि इसके ऊपर भी अटैक किया जाएगा। Okay, it made no effort to rise और रन, क्योंकि वीकनेस थी उसके कारण वो ना तो भागने की कोशिश करता है और ना ही खड़े होने की कोशिश करता है। Jody couldn't trust himself to move, और जोडी है वो भी आगे की तरफ नहीं बढ़ता, उसे लगता है कि शायद ये ज़्यादा डरा हुआ है।
ही विस्पर्ड, वो धीरे से बोलता है, इट्स मी, ये मैं हूँ। यानी, uh, he try to talk with fawn से बात करने की कोशिश करता है। The fawn lifted its nose and scenting him. जो फ़ोन है अपनी नाक को ऊपर करता है और उसे सूंघने की कोशिश करता है। He reached out one hand and laid it on the soft neck. वो अपना एक हाथ आगे की तरफ बढ़ाता है, उसकी सॉफ्ट नेक के ऊपर रख देता है। The touch made him delirious. Delirious here means कि एक्साइटेड होना, कि उसे अच्छा लगता है, किसको, जॉर्डी को अच्छा लगता है। He moved forward on all fours until he was close beside it. और फिर वो अपने पैरों के बल, घुटनों के बल धीरे धीरे आगे की तरफ बढ़ता है, किसके पास, बिल्कुल पास पहुंच जाता है फ़ोन के। क्यों धीरे धीरे जाता है, कहीं फ़ोन भाग ना जाए। He put his arms around its body, और उसकी बॉडी के चारों तरफ, यानी कि बॉडी के ऊपर अपनी आर्म को रखता है, अपने बाजू को रखता है। A light convulsion passed over it but it didn't stir. कि हालांकि वो डरता नहीं है, थोड़ा सा उसमें कन्वल्शन मीन्स ऐठन आती है, थोड़ा सा वो, अ, डरता है, लेकिन उतना भी डर नहीं, अ, आ, डरता है। कौन, fawn. He stroked its, uh, sides as gently as though the fawn were a china deer and he might break it. और वो बड़े प्यार से उस फ़ोन को पकड़ता है, ऐसे ही पकड़ता है जैसे कि वो चाइना में डियर हो और वो टूट ना जाए। Its skin was very soft, और उसकी स्किन बहुत सॉफ्ट होती है। It was sleek, clean and had a sweet scent of grass. चमकीली होती है, साफ होती है और उसमें ग्रास की एक खुशबू होती है। He rose slowly and lifted the fawn from the ground. वो धीरे से ऊपर की तरफ होता है और फ़ोन को ग्राउंड से उठाता है। Its legs hung limply. Limply means ढीले ढाले तरीके से उसकी टांगें लटक रही थी। दे वर सरप्राइजिंगली लॉन्ग, और वो टांगें बहुत लंबी थी। He had to hoist the fawn as high as possible under his arm, और उसे उतना उठाना पड़ता है फ़ोन को जितना वो उठा सकता था। क्यों? क्योंकि उसकी टांगें जो लेग्स थी वो काफ़ी लंबी थी। तो ये तो था पैसेज जिसको हमने पढ़ा। अब अब इजी टास्क दिया गया सी एंड डी, उसको हम सॉल्व करते हैं। फर्स्ट जो टास्क दिया गया है सी टास्क है, फिलअप्स है और उसके हिंट्स हमें ब्रैकेट्स में दिए गए। फर्स्ट है dash turn its turned its head with a wide wondering motion. किसने टर्न की? फोन। तो फोन ने अपनी जो गर्दन है उसको टर्न किया। सेकंड जो है कि डैश विस्पर्ड इट्स मी, कौन विस्पर करता है कि मैं हूं, तो ये जोड़ी होता है।
थर्ड है were surprisingly long and he had to hoist the fawn as high as possible under his arm. कौन, किस चीज़ की बात की जा रही है, किसकी टांगे लंबी थी, जॉडीज लेग और फॉन्स लेग? तो आंसर रहेगा फॉन्स लेग। फॉन की टांगे थी वो सरप्राइजिंगली काफ़ी लंबी थी, इसलिए उसे बहुत ऊपर उठाना पड़ा। Now let's move to the D task जो हमारा दिया गया है। दो इजी क्वेश्चन दिए गए यहाँ पर भी। फर्स्ट है it made no effort to rise और रन, who is it? यहाँ पे इट की बात की गई है कि it made no efforts to rise और रन, किसने भागने की कोशिश नहीं की, उठने की कोशिश नहीं की। इट कौन है यहाँ पे, जॉडी और फॉन, तो ये फॉन है, आंसर रहेगा फॉन। फिफ्थ क्वेश्चन है how was fawn skin? Fawn skin was too soft, very soft, काफ़ी सॉफ्ट थी, तो आंसर रहेगा सॉफ्ट। सो ये थी हमारी आज की इजी वर्कशीट। आई होप आपको अच्छे समझ में आई होगी। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा, और हाँ, एक छोटा सा कमेंट भी कीजिएगा। Thank you, bye bye, have a nice day.